दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि Google Ads Google का एक ऐसा एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म है जिससे आप एड्स को रन कर सकते हैं। लाइक like, अगर आपको अपने वीडियोस को प्रमोट करना है यूट्यूब पे तो आप उसका एड रन कर सकते हो। अगर आपको अपनी वेबसाइट को प्रमोट करना है google के प्रोडक्ट्स प्लेटफॉर्म्स पे तो आप Google Ads से एड रन कर सकते हो। अगर आपको ईमेल पे एड रन करना है तो भी आप Google Ads का इस्तेमाल कर सकते हो। आपका कोई प्रोडक्ट है, सर्विसेज या कोई बिजनेस है तो आप Google Ads के ऊपर एड क्रिएट कर सकते हो एंड आप उसको प्रमोट कर सकते हो Google Ads की मदद से। लेकिन क्या एक चीज आपको मालूम है कि Google Ads Google का एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म होने के साथ साथ Google Ads एक ऐसा प्लेटफॉर्म भी है जिसके ऊपर रोजाना आप घर पे बैठे बैठे सिर्फ एक से दो घंटे काम कर सकते हैं और एक दो घंटे काम करके Google Ads की मदद से आप रोजाना कम से कम पांच सौ रुपए से लेके पंद्रह सौ रुपए बड़ी आसानी से कमा सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों पता है क्या, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Google Ads से पैसे कैसे कमा सकते हैं, आप Google Ads को मैनेज कैसे कर सकते हैं और साथ ही साथ मैं आपको पांच ऐसे तरीके भी बताऊंगा जिन पांच तरीकों पे आप काम कर सकते हैं 2024 और घर पे बैठे बैठे। अगर आप एक स्टूडेंट है, आप एक हाउसवाइफ है, आप एक जॉब पर्सन है, सभी आप Google Ads के ऊपर काम करना स्टार्ट कर सकते हो एंड इन 2024 आप Google Ads की मदद से रोजाना पांच सौ रुपए से पंद्रह सौ रुपए बड़ी आसानी से कमा सकते हो। अब देखिए Google Ads से पैसे कमाने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, कैसे आप step by step Google Ads को मैनेज कर सकते हैं और कौन से तरीके पांच Google Ads से पैसे कमाने के। अगर आपको जानना है, सीखना है तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वीडियो पे चैनल पे पहली बार आए तो आप इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड मेरे साथ इसी प्रकार के और वीडियोस अगर आपको लगातार दिखने हैं, आपको सीखना है, पैसे कमाना इन लाइफ, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। तो देखिए दोस्तों, अगर आप Google Ads से पैसे कमाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले देखिए आपको जाना पड़ेगा दोस्तों google पे एंड यहां पे आपको टाइप करना है दोस्तों एड्स google और सिंपली आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे, यहां पर देखिए अब आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट आएगा एड्स google का, तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एड्स google ओपन हो जाएगा प्लेटफॉर्म। देखिए यहाँ पे इस प्रकार की इसकी वेबसाइट आएगी और अब आपको यहाँ पे साइन इन ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप साइन इन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने देखिए अगर आपका ऑलरेडी Google Ads का अकाउंट बना हुआ है तो वो अकाउंट हमारे सामने ओपन हो जाएगा। यहां तक अगर आप किसी को डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके सवालों के जवाब देने की जरूर कोशिश करूंगा। एंड यस, अगर आपको अच्छा लग रहा वीडियो तो लाइक और शेयर करना मत भूलना इस वीडियो को, ठीक है।
अब देखिए, अगर आप Google Ads से पैसे कमाना चाहते हो ना घर पे बैठे बैठे, तो आपको हमेशा एक चीज पे फोकस करना है और वो करना है दोस्तों Google Ads नॉलेज के ऊपर। देखिए, अगर आप पैसे कमाना चाहते हो Google Ads से, तो मैं आपको ये बोलूंगा कि पांच तरीके नहीं है Google Ads से पैसे कमाने के, आप 50 तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं, 500 तरीके भी इस्तेमाल कर सकते हैं Google Ads से पैसे कमाने के लिए। मैं आपको एक एग्जांपल दूं ताकि आपको ट्रस्ट हो जाए। देखिए, अमेज़न एक मल्टीनेशनल कंपनी है जो प्रोडक्ट बेचती है और वो आज एक बहुत बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है। आपको पता है Google Ads एक ऐसा प्रोडक्ट है या एक ऐसा ब्रांड है google का जो अमेज़न को भी पैसे कमा के देता है, क्योंकि वो लोग अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज को प्रमोट करते हैं यूजिंग Google Ads. अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आप ये सर्च करके देख सकते हो। मैं यहां पे जैसे मान लो आपको टाइप करके दिखा देता हूं न्यू विंडोज में, जैसे मान लो मैं यहां पे टाइप करता हूं शूज, ठीक है। अब मैं शूज जैसे टाइप करूंगा, मेरे पास देखिए यहां पे शूज से रिलेटेड मेरे पास कुछ एडवर्टीजमेंट आएंगे, ठीक है। तो जैसे मैंने यहां पे डाला शूज, अब अगर आप यहां पे देखोगे स्पॉन्सर्ड करके लिख के आ रहा है, ये देखिए स्पॉन्सर्ड करके लिख के आ रहा है। और ये जो स्पॉन्सरशिप है ना, जो कर रहा है ना, वो कौन कर रहा है? ये कर रहा है भैया google, क्योंकि google का मर्चेंट सेंटर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसकी मदद से हर एक ई कॉमर्स कंपनी अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करती है। एंड यहां पे आप देख सकते हैं, यहां पे भी आपको पॉपुलर प्रोडक्ट दिख रहे होंगे, नीचे भी आपको देखिए कुछ एड्स दिख जाएंगे। तो जब ये जो सारी कंपनीज हैं वो Google Ads का इस्तेमाल करके पैसे कमा रही है, तो आप क्यों नहीं कमा सकते? और इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि सबसे पहले आप Google Ads से पैसे कमाना चाहते हो तो आप पहले इसका नॉलेज लो कि ये मैनेज होता कैसे है, इस पे कैंपेन कैसे बनते हैं और इससे लोग पैसे कैसे कमाते हैं, कौन से तरीके जिनसे आप कमा सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अबाउट Google Ads मैनेजमेंट। तो देखिए, सबसे पहले अगर आप Google Ads में इस प्रकार से आते हैं तो आपको देखिए यहां पे पहले तो आपको हेडर मेन्यू दिखेगा। हेडर मेन्यू दिखने के साथ साथ यहां पे आपको साइड मेन्यू दिखेगा। जैसे अगर आप कोई भी कैंपेन क्रिएट करते हो तो यहां पे आपको प्लस बटन पे क्लिक करना है और आपके सामने एक नया कैंपेन बनाने के ऑप्शंस आ जाते हैं। उसके बाद अगर आप कैंपेन यहाँ पे जो भी कैंपेन बनाते हो सारे कैंपेन यहाँ पे आपको दिखेंगे, जो भी आपके गोल्स है वो गोल्स यहाँ पे दिखेंगे, टूल्स आपको यहाँ पे दिखेंगे, इसके साथ साथ बिलिंग ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा एंड एडमिन के जितने भी एक्सेस हैं वो आपको यहाँ पे मिलेंगे। देखिए, इसका complete कोर्स मैं आपके लिए बना चुका हूं ऑलरेडी, आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हो, आपको complete कोर्स मिल जाएगा। सिर्फ और सिर्फ चौदह सौ निन्यानवे रुपए का है। मैं आपको एक कूपन कोड भी दूंगा इस वीडियो के अंदर, जिसको आप अप्लाई करके और ज्यादा डिस्काउंट ले सकते हो, Google Ads को कंप्लीट सीख सकते हो। बट मैं अभी आपको थोड़ा बेसिक जो है ना वो आपको बता रहा हूं ताकि आप सीख सकते हो Google Ads को, ठीक है। अब अगर हम बात करें जैसे पैसे कमाने आपको, तो हम क्या करते हैं, पैसे कमाने के लिए हमारे पास जरूरी है कैंपेन्स का क्रिएट करना। तो हम यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करेंगे और जब भी हम कैंपेन को क्रिएट करते हैं तो आपको यहाँ पे कैंपेन ऑप्शन दिखता है, तो हम कैंपेन पे क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों आप कैंपेन पे क्लिक करेंगे, आप देखिए दोस्तों आपके सामने Google Ads के अंदर कैंपेन बनाने के ऑप्शंस आते हैं।
अब देखिए दोस्तों, जैसे आपके सामने यहाँ पे ऑप्शंस आते हैं, ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, यहाँ पे पहले मैं आपको पांच तरीके बताना चाहूंगा जिनसे आप पैसे कमा सकते हो और उसके बाद मैं बताऊंगा आप कैसे कैंपेन क्रिएट करके पैसे कमा सकते हो वहां से, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें अबाउट सेल्स, तो सेल्स एक ऐसा कैंपेन है google का जिसकी मदद से आप लाखों करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। मैं तो आपको 500 से 1500 रुपए बता रहा हूं, लेकिन आप रियल में इससे लाखों करोड़ों रुपए कमा सकते हैं, क्योंकि जितनी भी ई कॉमर्स कंपनीज आप देखते हैं ना, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील और जितनी भी आप देख रहे हो मल्टीपल कंपनीज होती हैं, वो सारे के सारे जितने भी प्रोडक्ट बेचने के लिए Google Ads के ऊपर जितने भी आपको ऐड दिखते होंगे ना, वो इसी कैंपेन का इस्तेमाल करते हैं जिसको बोलते हैं सेल्स कैंपेन। तो सबसे पहला ऑप्शन, अगर आप पैसे कमाना चाहते हो Google Ads से तो आप सेल्स कैंपेन बनाना सीख सकते हो। दूसरा, लीड्स। देखिए, अगर आपको पैसे कमाने हैं यूजिंग Google Ads तो आप एक लीड कैंपेन बनाना सीख लो। अब इससे कैसे पैसे कमाए जाते हैं, दो तरीके बताऊंगा, दोनों को इस्तेमाल कर सकते हो। पहला तो अगर आपके आसपास में कोई कॉलेज है, कोई स्कूल है, कोई हॉस्पिटल है या फिर कोई भी प्रकार का आपके पास एक इंस्टीट्यूट टाइप का कुछ ऑप्शन है, फॉर्मूला है, आप उनसे जाके डील कर सकते हो कि मैं आपको क्या करूंगा, मैं आपको लीड्स लाके दूंगा आपके बिजनेस से रिलेटेड और आप उसके बदले में मुझे हर महीने इतना पैसा दे सकते हो। आपके साथ 100% कोई भी काम कर लेगा। दूसरा ऑप्शन, अगर आपके पास ऐसा कोई बिजनेस है जिसमें आप लोगों के लीड्स लेना चाहते हैं और आप उनको प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं तो आप इस कैंपेन को सीख सकते हो। दो ऑप्शन पता चल गया आपको पैसे कमाने के। तीसरा, वेबसाइट ट्रैफिक। देखिए, अगर आपके पास कोई ऐसी वेबसाइट है जिसपे आपने कोई प्रोडक्ट अपलोड कर रखा है या कोई ऐसा लिंक अपलोड कर रखा है जिसपे अगर आप लोगों को भेजते हैं तो वो आपको पैसा कमा कर देता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, चलिए ठीक है, मान लो अगर मेरे को डोमेन नेम चाहिए तो मैं क्या करूंगा, मैं जाऊंगा यहां पे और मैं टाइप करूंगा डोमेन नेम और मैं सिंपली एंटर बटन पे क्लिक करता हूं। अब मेरे पास देखिए यहां पे स्पॉन्सर्ड करके ऐड आ रहा है ना, और इस पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो ये होस्टिंगर पे मुझे ले जाएगा। दूसरा, अगर मैं गोडैडी पे देख रहा हूं तो यहां पे भी स्पॉन्सर्ड आ रहा है और ये भी Google Ads की मदद से चल रहा है। अब जब इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज आपको ट्रैफिक के लिए फोर्स कर रही है तो आप भी तो किसी को फोर्स कर सकते हो ना किसी प्रोडक्ट और सर्विसेज को सेल करने के लिए। तो आप एक ऐसी वेबसाइट बना सकते हो जिसपे आपने कोई प्रोडक्ट अपलोड कर रखा है, कोई सर्विसेज अपलोड कर रखी है और वहां पे आप ट्रैफिक लेके जा सकते हो और आप बेच के पैसे कमा सकते हो। दूसरा ऑप्शन, कई अगर आपको ट्रैफिक एड कैंपेन बनाना आता है तो आप क्लाइंट्स भी ले सकते हो आपके आसपास में जाके, एंड आप उनकी वेबसाइट्स पे क्लाइंट को रिडायरेक्ट करके उनके प्रोडक्ट और सर्विसेज बिकवा के आप उनसे हर महीने चार्ज ले सकते हो। ठीक है, तीन ऑप्शन पता चल गए।
अगला ऑप्शन है मोबाइल एप्लीकेशन। देखिए, अगर आपके पास खुद का एप्लीकेशन है तो आप Google Ads पे उसको प्रमोट कर सकते हो एंड उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इंस्टॉल करवा के आप उसको मोनेटाइज कर सकते हो यूजिंग गूगल एड मॉब, और वो भी पैसे कमा के आपको देगा। उसके बाद अगर आपके पास एप्लीकेशन का पैसा नहीं है खर्च करने के लिए, तो आप क्या करो, जिन लोगों के पास एप्लीकेशन है आसपास में, आपको नहीं पता कि आसपास में किन के पास है, कोई बात नहीं, आप क्या करोगे, आप जाओगे गूगल एड गूगल पे एंड यहां पे आप टाइप करोगे ऐप डेवलपमेंट कंपनी, ठीक है, एंड सिंपली आप यहां पे सर्च बटन पे क्लिक करोगे। अब क्या होगा, आपके आसपास में जितनी भी ऐप डेवलपर कंपनीज है ना, उनके आपके पास वेबसाइट्स आएंगे और वेबसाइट्स आने के बाद दोस्तों आप क्या करोगे, उनको कांटेक्ट करोगे एंड आप उनको बोल सकते हो, सिंपली एक प्रपोजल दे सकते हो कि जितने भी आपके ऐप्स हैं, जो क्लाइंट है आपके, उनके आप मेरे को डेटा दे दो, मैं उनके साथ उनके ऐप्स को प्रमोट करने का काम करूंगा और मैं उसके बदले में आपको इतना इतना कमीशन दूंगा। अगर वो मेरे को 5000 देंगे तो मैं आपको महीने के 2000 दूंगा, 3000 रुपये मैं अपने पास रखूंगा। इस तरह से आपको क्लाइंट्स मिलते हैं। भैया मेहनत तो करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के कुछ पैसा नहीं मिलेगा, इस चीज का ध्यान रखना। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपके आसपास में कोई ऐसे पर्सन है जिनके पास मोबाइल एप्लीकेशन है, तो आप उनसे भी ये काम कर सकते हो। उसके बाद चार तरीके आपको पता चल गए। लास्ट है भैया आपके पास एक और, और इसको बोलते हैं create a campaign without goal, जिसमें आप कितने प्रकार के कैंपेन सीख सकते हो। देखिए वीडियोस वाला है, परफॉर्मेंस मैक्स वाला है, होटल वाला है, और भी मल्टीपल टाइप के आपको ऑप्शंस दिए गए, जिसमें आप सबसे पहला ऑप्शन ये इस्तेमाल कर सकते हो यूट्यूब। अगर आपके पास यूट्यूब चैनल है और आप उससे पैसे कमाना चाहते हो तो आप Google Ads का इस्तेमाल करो उसमें पैसे कमाने के लिए। आप वहां पे ट्रैफिक लेके जाओ, सब्सक्राइबर्स बढ़ाओ और उसके बाद धीरे धीरे आपको पैसा वहां से आने लग जाएगा। दूसरा ऑप्शन है, अगर आपके पास कोई ऐसी यूट्यूबर्स की लिस्ट है जिनको अपने वीडियोस प्रमोट करवाने, तो आप वहां पे उनको भी प्रपोजल देके आप वहां पे भी जो है पैसे कमा सकते हो। एक इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जो आपकी और भी ज्यादा हेल्प करेगा पैसे कमाने में यूजिंग Google Ads. तो वो इस वीडियो के एंड में मैं आपको टिप्स दूंगा जिसका मैं खुद भी पर्सनली इस्तेमाल करता हूं और आप भी उसका इस्तेमाल करके पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम कैंपेन बनाने के बारे में कि कैंपेन बनता कैसे है, लोग कैसे बनाते हैं कैंपेन और कैसे पैसे कमाते हैं। तो देखिए मैं आपको यहाँ पे एक कैंपेन बना के दिखा देता हूं और उसमें मैं आपको जितने भी स्टेप्स आते हैं, जितने भी तरीके होते हैं, वो मैं आपको सारे बता देता हूं ताकि आपको कैंपेन बनाने का भी जो फॉर्मूला है वो समझ में आ जाए। तो देखिए हम सबसे पहले चलते हैं वेबसाइट ट्रैफिक के ऊपर। तो हम यहाँ पे गोल चूज कर रहे हैं या ऑब्जेक्टिव चूज कर रहे हैं वेबसाइट ट्रैफिक, और उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे आपको कैंपेन टाइप्स का ऑप्शन आ रहा है। जब मान लो आपका कोई क्लाइंट है या फिर आपके पास कोई वेबसाइट है, वो आपको बोलेगा कि मेरे को सर अपना जो एड है ना वो सर्च में दिखाना है। जब भी कोई यूट्यूब पे आके या गूगल पे आके सर्च करेगा ना तो वहां पे मेरा ऐड आना चाहिए, तो यहां पे सर्च ऑप्शन चूज करोगे आप। कोई बोलता है मेरा यूट्यूब के अंदर मेरा सर्च के अंदर आना चाहिए, तो यहां पे वो ये वाला ऑप्शन चूज करोगे। तो मैं यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन चूज कर लेता हूं। जैसे आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, अब थोड़ा नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, ओके। एंड यहाँ पे देखिए अब आपसे वेबसाइट यूआरएल मांग रहा है Google Ads.
अब देखिए इसमें दो तरीके से आप वेबसाइट यूआरएल डाल सकते हो। पहला तो आपका क्लाइंट अगर आपको कोई वेबसाइट दे रहा है तो उसका यूआरएल आप डालेंगे। दूसरा, अगर आप अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर रहे हैं उसकी मदद से आप पैसा कमाना चाहते हैं तो उसका यूआरएल डालेंगे। जैसे मैं एग्जांपल के लिए W W dot Voxcart dot in मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। ये मेरी एक ई कॉमर्स वेबसाइट है, मैं उसका यूआरएल यहाँ पे डाल रहा हूँ एंड सिंपली मैं कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे देखिए आपके पास ऑप्शन आता है बिडिंग में। बिडिंग का मतलब क्या होता है? बिडिंग का मतलब होता है कि एक क्लिक पे एक, एक कन्वर्जन पे आप कितना पैसा देंगे। जब कोई क्लिक करके आपकी वेबसाइट पे पहुंच जाएगा तो उसका आप कितना पैसा google को देंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे कन्वर्जन और क्लिक ऑप्शंस वगैरह के ऑप्शंस आपको आ रहे हैं, तो मैं यहाँ पे कन्वर्जन चूज करूंगा। कन्वर्जन में क्या होता है कि जब आपकी वेबसाइट पे कोई बंदा एक्शन ले लेगा या फिर प्रोडक्ट परचेज कर लेगा तब आप उसको चार्ज पे करेंगे। क्लिक का मतलब क्या होता है कि जब कोई क्लिक कर देगा ऐड के ऊपर, वो वेबसाइट पे पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा उससे कोई मतलब नहीं है, बट क्लिक करते ही आप उसका चार्ज पे कर देंगे। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा दोस्तों, मैं कन्वर्जन चूज करूंगा एंड यहाँ पे अगर आप टारगेट चूज करना चाहो तो टारगेट भी चूज कर सकते हो। जैसे पर कन्वर्जन हम बीस रुपए यहाँ पे पे करने के लिए रेडी हैं। उसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे हम क्लिक करेंगे। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा नेटवर्क। नेटवर्क का मतलब होता है कि आप जो कैंपेन बना रहे हैं अपने लिए या अपने क्लाइंट के लिए, तो वो कैंपेन दिखना कहाँ चाहिए, कहाँ कहाँ पे आप उसको दिखाना चाहते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे हटा लूंगा इंक्लूड google डिस्प्ले नेटवर्क्स और इंक्लूड google सर्च पार्टनर, ये हटा दूंगा। सिर्फ मैं google के सर्च का जो ऑप्शन है वो यूज करूंगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करूंगा, अब मेरे पास आ रहा है लोकेशंस। अब लोकेशन ये डिसाइड करेंगे आप या आपका क्लाइंट, जिसके लिए आप ऐड चला रहे हैं या फिर अपने लिए ऐड चला रहे हैं, तो वो आप लोकेशन आप डिसाइड करोगे। उसके बाद ऑप्शन आ रहा है नीचे आपके पास लैंग्वेज का, तो जो भी आपका बिजनेस है, जिस जो भी प्रकार का आपका क्लाइंट का बिजनेस है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे लैंग्वेजेस को चूज करेंगे। लाइक like मैं यहाँ पे हिंदी वाली ऑडियंस को टारगेट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे हिंदी चूज कर लूंगा। और उसके बाद अब मेरा जो ऐड है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों वाली जो ऑडियंस है उनको देखेगा, राइट। उसके बाद हम नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं, ऑडियंस सेगमेंट आ रहा है, तो ऑडियंस सेगमेंट को हम यूज नहीं करेंगे, हम यहाँ पे यूज करेंगे कीवर्ड्स, क्योंकि हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है कि जो बंदा google में जाके सर्च कर रहा है कीवर्ड्स की मदद से, वो बंदा हमारे पास आना चाहिए। इस चीज को ध्यान रखना। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम क्लिक करेंगे ऑन मोर सेटिंग्स। अगर आपके पास कोई इंपॉर्टेंट सेटिंग है तो देख सकते हो, अदरवाइज हम नेक्स्ट बटन पे दोबारा क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप दोबारा यहाँ पे क्लिक करते हैं, अब आपके पास देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कीवर्ड। जब भी दोस्तों हमारी वेबसाइट, जैसे मान लो हमारी वेबसाइट किस नाम से है, वॉक्सका डॉट इन के नाम से। अब आपकी वेबसाइट है, आपके क्लाइंट की वेबसाइट है, वो जरूरी नहीं है। जो भी वेबसाइट है ना उसके कीवर्ड्स आपको यहाँ पे देखने पड़ेंगे कि इन कीवर्ड्स को डालने के बाद ही मेरा ऐड google में आना चाहिए, तभी तो आपके पास ऑर्गेनिक क्लाइंट आएगा, तभी तो आपके पास ऑर्गेनिक क्लाइंट आएगा, तभी तो आपके पास लीड्स आएंगी, तभी आपके पास सेल आएगी, तभी आपके पास पैसा आएगा, अदरवाइज आएगा नहीं। ठीक है, अगर आप यहाँ पे ई कॉमर्स कंपनी तो प्रमोट कर रहे हो और यहाँ पे ऐप कैंपेन या फिर कीवर्ड्स और ही कुछ दुनिया के लगा रहे हो, तो फिर भैया आप गलत कर रहे हो वो चीज। तो यहाँ पे हमेशा ध्यान रखना, कीवर्ड्स आपके वही होने चाहिए जिससे रिलेटेड आपका बिजनेस है, जिससे रिलेटेड आप प्रोडक्ट बेच रहे हो, जिससे रिलेटेड आप सर्विसेज दे रहे हो।
वही आपका कीवर्ड होना चाहिए यहाँ पे हमेशा। उसके बाद हम नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड फाइनली दोस्तों हमारे पास फाइनल यूआरएल और हमारे पास पूरा का पूरा ऐड बनाने का प्रोसेस आ चुका है। तो देखिए यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके लिए कैसे बनता है ऐड। देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, वॉक्सकार्ट डॉट कॉम क्या है, हमारी एक ई कॉमर्स कंपनी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ब्रांड नेम डाल रहे हैं और ब्रांड नेम को हम यहाँ पे चूज करेंगे सबसे फर्स्ट पोजीशन पे। उसके बाद दोस्तों दोस्त यहाँ पे हम डालेंगे कोई भी कीवर्ड, शॉप इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे डालेंगे एक ऑफर, ठीक है, अंडर ट्रिपल नाइन ओनली, ठीक है। इस टाइप से आपको क्या करना है, एक ऐड बनाना है और ये जो ऐड है ना वो अब आपका google में दिखने लग जाएगा। और google में जब दिखेगा ना ये, तो लोग इस पे क्लिक करेंगे और लोग अगर इस पे क्लिक करेंगे तो वो बंदा आपकी वेबसाइट पे आएगा। आपकी वेबसाइट पे अगर उसको इलेक्ट्रॉनिक वाले प्रोडक्ट मिल रहे हैं तो वो उसको परचेज करेगा और उससे आपको रेवेन्यू यानी कि पैसा मिलने लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे अगर आप स्क्रॉल डाउन करके देखोगे तो देखिए डिस्क्रिप्शन आपके पास ऑटोमेटिकली आ चुका है google की तरफ से एंड यहाँ पे और एक डिस्क्रिप्शन आ चुका है आपके पास google की तरफ से। अगर आप यहाँ पे और ऐड करना चाहते हो, जैसे यहाँ पे बाय इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स अंडर ट्रिपल नाइन ओनली, इस टाइप से दोस्तों आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन वगैरह कुछ लिखना है। अभी देखिए एक चीज का ध्यान रखना, ये जो आपके पास चार चीजें आ रही है ना, जैसे add headline, add include more popular keywords, make headlines unique या फिर मेक डिस्क्रिप्शन यूनिक, ये चीजें आपके पास आती हैं आपके ऐड को ऑप्टिमाइज करने के लिए। तो आप हमेशा ध्यान रखना, यहां पे मैं आपको सिर्फ डेमो के लिए दो तीन हेडलाइंस लिखना दिखा रहा हूं और दो तीन मैं आपको डिस्क्रिप्शन दिखा रहा हूं, बट आप हमेशा ध्यान रखना कम से कम आपको चार से सात हेडलाइंस यूज करनी है और कम से कम आपको मिनिमम चार डिस्क्रिप्शन यूज करना है, तब आपका जो स्कोर है वो यहाँ पे ऑप्टिमाइज होगा और तब आपके पास google आपके ऐड को ऑप्टिमाइज करने के साथ साथ आपको सेल भी ला के देगा। तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखना। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। अगर आपको कोई भी साइट लिंक्स लगानी है, कॉल आउट लगाने हैं, तो वो आप लगा सकते हैं। अब साइट लिंक, कॉल आउट्स वगैरह क्या होते हैं और ये कैसे लगते हैं और बहुत सारी चीजें इनके अंदर होती है। अगर आपको सारी चीजें सीखनी है तो आप कोर्स परचेज कर सकते हो। मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे रहा हूं नीचे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा हमारे वेबसाइट की। एंड ऑल्सो मैं आपको एक कूपन कोड दे रहा हूं, अगर आपने इस वीडियो को यहां तक देखा है तो आपको कूपन कोड दे रहा हूं D M G D M G four double nine, जिससे आपको क्या होगा, चार सौ निन्यानवे रुपए का डिस्काउंट मैं अपनी तरफ से दे रहा हूं। जो भी वेबसाइट का यूआरएल मैं आपको दूंगा वहां पे आपको फाइनल में जब आप कोर्स चेकआउट करेंगे कूपन कोड डालने का ऑप्शन आता है, तो वहां पे आप ऐड कूपन में जाके D M G four double nine add करना, आपको चार सौ निन्यानवे का डिस्काउंट मिल जाएगा। सिर्फ आपको नौ सौ निन्यानवे के समथिंग आपको कोर्स मिल जाएगा, उसको परचेज करो एंड सीखो complete Google Ads, उसके बाद आप पैसे कमाना स्टार्ट कर सकते हो।
अब नेक्स्ट बटन पे आप क्लिक करोगे, नेक्स्ट बटन पे देखिए आपसे पूछ रहा बजट, कितना बजट है आपका, ठीक है, वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। अब आपका खुद का बजट अगर है तो वो डाल दो, क्लाइंट का बजट है तो वो डाल दो, और उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। फाइनली देखिए आपका एड कैंपेन बन गया है और कैंपेन अभी यहाँ पे चेक हो रहा है कि इसमें कोई एरर है, कोई पब्लिश करने में कोई प्रॉब्लम है, तो आप यहाँ पे वो चीजें देख सकते हो। एंड फाइनली दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका कैंपेन पब्लिश करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कुछ इश्यूज हैं, तो हम उसको सॉल्व करते हैं, जिससे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। एंड उसके बाद दोबारा से नेक्स्ट बटन में मैं क्लिक करूंगा। अब मेरा जो कैंपेन है उसके जो एरर्स हैं वो सॉल्व हो गए हैं और मेरे पास इस कैंपेन को पब्लिश करने का ऑप्शन भी अब मेरे को मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, जैसे आपका कैंपेन पब्लिश होता है, जैसे मैं इसको पब्लिश कैंपेन पे क्लिक करता हूं एंड ये वाला जो कैंपेन है वो मेरा पब्लिश होने लग जाएगा यहाँ पे, ठीक है। जैसे दोस्तों आपका कैंपेन पब्लिश होता है, अब आपको क्या करना है, ये कैंपेन चला चलेगा, चलने के लिए आपको 24 से 48 घंटे वेट करना पड़ता है, इस चीज का ध्यान रखना। कोई भी अगर आपको इश्यू होता है, कोई भी प्रॉब्लम होता है, तो Google Ads की एक कस्टमर केयर टीम है, आप उनको कॉल कर सकते हो, नंबर आपको मिल जाएगा google में, अगर आप सर्च करेंगे Google Ads कस्टमर केयर तो आपको वहां पे नंबर मिल जाएगा। लेकिन नंबर आप हमेशा ऑफिशियल वेबसाइट से लेना, Google Ads की ऑफिशियल वेबसाइट से, और आप उनको कॉन्टेक्ट करके पूछ सकते हो कि ये हमारा ऐड है, इसमें ये क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है, वो आप उनसे पूछ सकते हो, ठीक है। अभी थोड़ा इंटरनेट का इश्यू हो रहा है तो यहाँ पे पब्लिश होने में थोड़ा टाइम लग रहा है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए बिलिंग वाला जो ऑप्शन है इसमें आपको जाना है आपको, एंड यहाँ पे आपका जो पेमेंट डिटेल्स है, अगर आप अपना खुद का प्रमोशन कर रहे हो तो खुद का पेमेंट डिटेल्स डालो, एंड अगर आप अपने क्लाइंट का प्रमोशन कर रहे हो, उनके लिए आप एड्स बना रहे हो, तो आप उनका बिलिंग डिटेल्स डालो यहाँ पे। और उसके बाद जैसे आप बिलिंग डिटेल्स डाल के आप यहाँ पे फंड ऐड करोगे, 24 से 48 घंटे में आपका ऐड चलना स्टार्ट हो जाएगा। एंड उसके बाद आप उस कैंपेन को धीरे धीरे देखो, सीखो कि कैसे आप उस कैंपेन को और ऑप्टिमाइज कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप मल्टीपल सोर्सेस को यूज कर सकते हो Google Ads से पैसे कमाने के लिए, ठीक है। तो देखिए I think आपको 5 तरीके पता चले होंगे Google Ads का कैंपेन कैसे बनाते हैं, वो तरीका पता चला होगा। फाइनली एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा और वो है दोस्तों Google Ads से पैसे कमाने का एक और बेस्ट तरीका, और वो कौन सा है, वो है दोस्तों आपको जाना है google में फिर से, एंड आपको क्या करना है दोस्तों, एक तरीका मैं आपको बताता हूं, बेस्ट तरीका है, वो मैं खुद अप्लाई करता हूं, आप भी अप्लाई कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम क्या करते हैं, जैसे मान लो गूगल मैप्स के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जितने भी आज इंडिया में google सॉरी बिजनेसेस है ना, छोटे मोटे बड़े जितने भी हैं, वो सारे गूगल मैप्स पे लिस्ट कर रखे हैं google ने। तो आप क्या कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल मान लो आपको लीड्स वाला कैंपेन चला के उससे पैसे कमाने हैं, तो आप क्या करोगे, आप अपने आसपास में Google Ads की मदद से या गूगल मैप्स की मदद से सर्च करोगे। जैसे मान लो स्कूल्स इन जयपुर, ठीक है, एंड यहाँ पे सिंपली आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे। अब ये देखिए आपके पास स्कूल्स का जो डेटा है ना वो आ रहा है यहाँ पे। नीचे अगर आप स्क्रॉल डाउन करोगे, ये देखिए ये वाली ये स्कूल है एक, ये वाला स्कूल है, ये वाला स्कूल है। सभी लोगों ने क्या कर रखा है, यहाँ पे अपनी स्कूल्स को लिस्ट कर रखा है गूगल मैप्स में। अगर आप Google Ads को बनाना और उसको चलाना जानते हैं, आप वहां से लीड्स लाना जानते हैं, क्लाइंट्स लाना जानते हैं, तो आप क्या करोगे, इनको आप डायरेक्ट एक प्रपोजल बना के दो कि आपको महीने के मैं पांच हजार रुपए लूंगा आपसे और मैं आपको इतनी लीड्स ला के दूंगा। हाँ, एक चीज का ध्यान रखना, जो आप बजट डालेंगे ना Google Ads में वो आपको कंपनी से ही लेना है। मतलब जो स्कूल है या कॉलेज है आपको पैसा देगी ना आपके महीने की फीस, उसी से आपको पैसा लेना है एडवर्टीजमेंट के लिए। कहीं ऐसा मत बोल देना कि पांच हजार रुपए में मैं आपको ऐड भी बनाऊंगा, ऐड भी चलाऊंगा और मैं आपकी फीस भी भरूंगा जो Google Ads आपसे लेगा। पर उसमें ये हो जाएगा कि आपको अपनी जेब से भरना पड़ जाएगा, इस चीज का ध्यान रखना। तो यहां पे आपको क्या करना है, आपको स्कूल्स सर्च करना है। आप उनके नंबर्स देख रहे हैं, यहाँ पे नंबर्स पे डायरेक्ट कांटेक्ट करो, आप उनको ऑफर दो, आप जो सर्विसेज उनको समझाना चाहते हैं, उनको क्लाइंट्स लाके देना चाहते हैं, मतलब बच्चे लाके देना चाहते हैं, वो इन चीज़ों को एक्सप्लेन करो। इसी प्रकार से अगर आप कॉलेजेस सर्च कर सकते हैं, कॉलेजेस सर्च करो। और भी कोई ऐसा बिजनेस आपको दिखता है जिसके लिए आप काम कर सकते हैं, उसकी सेल्स को इंक्रीज कर सकते हैं, तो उस बिजनेस को सर्च करके आप रेवेन्यू कमाना स्टार्ट कर सकते हो। एंड धीरे धीरे आपको क्लाइंट्स मिलने लग जाएंगे। एक पोर्टफोलियो बनाओ, एक अपनी वेबसाइट बनाओ और उसके बाद आप उससे और ज़्यादा क्लाइंट लेके आ सकते हो Google Ads की मदद से। तो I think दोस्तों Google Ads से पैसे कैसे कमाए जाते हैं उसके सारे डाउट्स आपको क्लियर हो गए होंगे, कैसे Google Ads को मैनेज किया जाता है वो आपको पता चला होगा। एंड यस, अगर आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला है ना, तो आप मुझे टाई अप करके जरूर बताना कि आपने आज इस वीडियो में कुछ तो सीखा है। एंड अगर आपने पूरा वीडियो देखा है, कमेंट में जाके फुल वीडियो टाइप करना। एंड यस, अगर आपने इस वीडियो को यहां तक देखा, आपको कुछ सीखने को मिला है, तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि हमारे इस वीडियो का लाइक्स का टारगेट होने वाला है अप्रॉक्स टेन थाउजेंड। तो देखते हैं मेरी मेहनत को आप कितना सपोर्ट करते हैं। एंड यस, हमारे इस चैनल का टारगेट एक लाख का है, तो प्लीज आप उसके लिए सपोर्ट करो, क्योंकि हमें भी एक लाख लोगों का सपोर्ट चाहिए। तो आप सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करो ताकि इसी प्रकार के और वीडियोस मैं आपके लिए लगातार बनाता रहूं। एंड ये तो अभी शुरुआत है, मैं आपके लिए ऐसे ऐसे वीडियोस लेके आऊंगा जिनके बारे में आपने I think कभी नहीं सुना होगा, क्योंकि I am a digital marketing expert और मैं बहुत सारी चीज़ों को जानता हूं जो आपको भी सिखा सकता हूं, वो भी घर पर बैठे बैठे। तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर कर अपने दोस्तों के साथ। एंड इसी प्रकार के और वीडियोस देखने के लिए अपना प्यार और सपोर्ट जरूर करिए। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक वीडियोस देखो, सीखो, काम करो, आगे बढ़ो लाइफ में। जय हिंद दोस्तों।